दोस्तों, क्रिकेट वर्ल्ड कप चल रहा है और हमारी team india भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। बहुत सारे लोग Cricket को पसंद करते हैं एंड Cricket हमारे लिए सिर्फ एक गेम नहीं है, ये एक इमोशन की तरह बन जाता है। लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि हम Cricket से एंटरटेनमेंट के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट investing Lessons भी सीख सकते हैं? जी हाँ, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो चलिए बिना किसी देरी के बात करते हैं important investing lessons that we can learn from cricket. सबसे पहला जो लेसन है वो है पेशेंस, यानी संयम रखना। देखिए, Cricket की अगर हम बात करें, it is a game of patience. Bowler her ball पे यहाँ पे विकेट नहीं ले सकता और बैटर जो है वो हर बॉल को बाउंड्री पे नहीं मार सकता। बैटर को यहाँ पे सही बॉल के लिए वेट करना पड़ेगा टू स्कोर बाउंड्री, एंड वही बॉलर को भी पेशेंस रखना पड़ेगा ताकि बैट्समैन कोई गलती करे और बॉलर को यहाँ पे विकेट मिले। इन्वेस्टमेंट की दुनिया भी इससे कुछ अलग नहीं है, कोई भी यहाँ पे रातों रात सक्सेसफुल नहीं होता है। इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे ग्रो और कंपाउंड होने में टाइम लगता है और आपको क्वालिटी स्टॉक्स में सही प्राइस पे इन्वेस्ट करने के लिए भी पेशेंस रखना जरूरी है। अगर आप क्विक गेन्स की तरफ भागेंगे तो ज्यादातर आपको मिस्टेक्स एंड लॉसेज का ही सामना करना पड़ेगा। जैसे हमने अक्सर देखा है कि बैटर अगर जल्दी जल्दी रन बनाने की कोशिश करता है तो वो उतनी जल्दी आउट भी हो जाता है। तो एक पेशेंट बैटर की तरह आपको अपने लॉन्ग टर्म गोल्स की तरफ फोकस रहना चाहिए और इंपल्सिव डिसीजन से बचना चाहिए। दूसरा हमारा यहाँ पे लेसन है diversification. अगर बॉलर्स यहाँ पे अच्छी बॉलिंग करते हैं और अपोजिशन टीम को कम रन पे यहाँ पे रोक देते हैं तो ये बैटर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उन रन को बनाना और टीम को जीत की तरफ ले जाना। और आपने भी देखा होगा कि हमेशा ऐसा नहीं होता कि जो ओपनर बैट्समैन है वही रन बनाते हैं। अगर वो जल्दी आउट हो जाते हैं तो नीचे वाले जो बैट्समैन है फिर वो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जो कि उनकी वो स्किल होती है और उसी हिसाब से वो टीम को जीत की तरफ ले जाते हैं। इसलिए हर एक टीम के पास डाइवर्सिफाइड स्किल्स के प्लेयर होने चाहिए, चाहे वो बैटिंग हो, बॉलिंग हो या फील्डिंग हो। जिस टीम के पास सबसे ज्यादा बैलेंस पोर्टफोलियो है उसी टीम के वर्ल्ड कप को जीतने के सबसे ज्यादा चांसेस बनते हैं। तो इसी तरीके से investing के अंदर एक विनिंग पोर्टफोलियो बनाने के लिए आपको अपने पोर्टफोलियो को अच्छे से डाइवर्सिफाई करना होगा, जिससे उसका रिस्क भी कम होगा। इसके लिए आप अपने इन्वेस्टमेंट्स को अलग-अलग एसेट क्लासेस या इंडस्ट्रीज में बांट सकते हैं, जिससे मार्केट की वोलेटिलिटी से बचने के लिए भी आपको इसमें प्रोटेक्शन मिलेगी। तो मान लीजिए आपके पोर्टफोलियो में एक स्टॉक है, वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो diversification की वजह से जो उसका रिस्क है वो वहाँ पे स्टेबलाइज हो जाएगा और आपके जो पोर्टफोलियो की ओवरऑल वैल्यू होगी उस पर कुछ खास असर नहीं पड़ेगा और आप अपने लॉन्ग टर्म गोल को अच्छे से अचीव कर पाएंगे। थर्ड लेसन यहाँ पे है do your homework. Cricket में किसी भी प्लेयर की सक्सेस स्टोरी इस चीज़ पे भी डिपेंड करती है कि उसने अपने ओपोनेंट को कितने अच्छे से स्टडी किया है। बॉलर को यहाँ पे बैटर की और बैटर को यहाँ पे बॉलर की स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस का पता होना चाहिए। बिना एनालिसिस करे यहाँ पे सक्सेस मिलना मुश्किल है, चाहे आप कितने ही पुराने खिलाड़ी हो। इसी तरीके से आपको अपनी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज को अच्छे से रिसर्च करना चाहिए। अपने पैसे को किसी भी एसेट क्लास, चाहे वो स्टॉक्स हो, बॉन्ड्स हो या रियल एस्टेट या कोई और एसेट क्लास में इन्वेस्ट करने से पहले आपको उसके फंडामेंटल्स को जानना चाहिए। तो होमवर्क करने से आप बेटर डिसीजंस ले पाएंगे और मिस्टेक के रिस्क को कम कर पाएंगे। फोर्थ हमारा यहाँ पे लेसन है stick to your strategy. Cricket के अंदर टीम्स के पास एक गेम प्लान होता है और उसी को फॉलो करते हैं, चाहे उन्हें चैलेंजेस क्यों ना फेस करने पड़े। कई बार आपने देखा होगा कि कुछ मैचेस में जो अच्छी टीम भी होती है वो खराब परफॉर्मेंस यहाँ पे देती है। उसका मेन रीज़न होता है कि वो पैनिक कर जाते हैं और अपने प्लान को सही से एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं अंडर प्रेशर। तो even in pressure situations team को यहाँ पे अपने प्लान के साथ स्टिक रहना चाहिए। तो जो सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स होते हैं उनके पास भी मार्केट्स के अप्स एंड डाउन से डील करने के लिए एक स्ट्रेटजी होती है। देखिए, ज़्यादातर इन्वेस्टर्स जो हैं जब मार्केट फ्लक्चुएट करता है तो वो इमोशनल रिएक्शन में गलत डिसीजन ले बैठते हैं। तो इसीलिए आपके पास एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए और आपको स्ट्रेटेजी के साथ स्टिक रहना है ताकि आप ऐसी सिचुएशंस में डिसिप्लिन को फॉलो कर पाएँ और अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव करने के लिए ट्रैक पे रहें, चाहे शॉर्ट टर्म में मार्केट अप डाउन ही क्यों ना हो। लास्ट हमारा यहाँ पे लेसन आता है लर्न फ्रॉम मिस्टेक्स। Cricket में हमें कई बार देखने को मिलता है कि टीम अपनी पूरी कोशिश कर रही है लेकिन फिर भी वो मैच हार जाते हैं। तो यहाँ पे प्लेयर्स के लिए क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हर एक मैच के बाद वो अपनी परफॉर्मेंस को रिव्यू करें, अपनी मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई करें एंड उन्हें इंप्रूव करें। इन्वेस्टर्स को भी सिमिलर अप्रोच को यहाँ पे अपनाना चाहिए, क्योंकि आपकी फाइनेंशियल जर्नी में स्टार्टिंग में मिस्टेक्स होंगी, आपको अपनी मिस्टेक से डरना नहीं है, उसको एज अ अपॉर्चुनिटी यूज़ करना है अपनी स्ट्रेटेजी को बेटर करने के लिए और टाइम के साथ एक अच्छा इन्वेस्टर बनने में। जैसे हमने बात की Cricket एक स्पोर्ट तो है, लेकिन इससे हमें काफ़ी वैल्यूएबल investing Lessons भी मिलते हैं, जैसे patience, diversification, research, strategy, risk management and learning from your mistakes. तो Cricket फील्ड से इन लेसन्स को अपने फाइनेंशियल डिसीजन में अप्लाई करके आप एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर बन सकते हैं और मार्केट के चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज को कॉन्फिडेंस से फेस कर सकते हैं। ये तो सिर्फ हमने कुछ इंपॉर्टेंट लेसन ही डिस्कस किए, इसके अलावा और क्या इंपॉर्टेंट लेसन हो सकते हैं जो हमें Cricket से सीखने को मिल सकते हैं फॉर investing, आप कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.